एर्वेक्स या फिर कांदा मैल कई लोग कानू इस तो कीन नांदी होवेगी पर सचता ए है कि कांदा मैल साड़े सरीर चो निकलन वाला एक अजीहा कुदरती रिसाव है जिसदा एक एहम काम हुंदा है इस दिले इसनू साफ रखना कोई अजीही चीज नहीं है जिसनू तुसी हलके दे विच ले लवो बरतानवी ENT सर्जन ग्रैबियल वेस्टन ने कांदी साफ रखन दे सबतो चंगे ते सबतो खराब तरीक्या दी परताल किती है किसे नितिजे ते पहुंचन तो पहला डॉक्टर ग्रैबियल वेस्टन एस पश्ट कारदेने की कांदा मैल एक जीहा पदार्थ है जो कांदी अंदर मौजूद ग्रंथियां दे विच मौजूद हुंदा है आते इस दे कई काम हुंदेने ए साधे कान नू साफ अते सेहतमंद रखन दे विच मदद करदे ए कांदिया नलिकावा दे उपर जम्मी परत नू सुखाण आते उस दे विच दरार पाउन तो रोक दे ए कांद नू तूलते पानी तो बचाउन दे जिस दे ना लाग नू रोक दे विच मदद मिल दी है जाधते साधे कांदिया नलिकावा खुदी अपनी सफाई कर लें दियाने पर कांदा मेल समस्या कदो बांद है जिदो असी कुछ बोल देयां, कुछ बोन देयां, अपने जबड़यानों कमोन देयां ता एरवेक्स सते चम्री दी कोशिकावा, होली होली कांदे पर देतो, कांदे छेदवाल वध दियाने ए आम तोरते सुक के बाहर निकल जानत है एरवेक्स या कांदा मेल आम तोरते कोई समस्या नहीं है पर जेकर यह जादा मात्रा देविच बनन लगे, ताई कर रुकावट बन सकता है जिस देनाल कांदेविच दर्द हो सकता है या फिर कुछ मामले देविच सुननन दी समर्था कमजोर हो सकती है बजार दी विच कई अजिया चीज़ा विकदिया ने जो वादा कार दिया ने कि इस दे इस्तमाल देनाल कांदा मेल साथ किता जा सकता है पर सवाल है वे कि की इना चीज़ा देनाल वाकई मदद मिल दी है Cotton birds जदो से अपने कान नू उंगलिया दे नाल साफ करन दी कोशिश कर देयां ता अकसर ही समस्या पैदा हो जानती है रू दे नाल या cotton birds दे नाल साफ करना ता होर भी जादा जोखिम परया हुंद है हाला कि जादा तर लोग इस दा इसी मकसद दे नाल इस्तमाल कर देने जरूर पाड़ लवो हाला कि पहली नजर दे वीच एक जीही चीज लागती है जिस दे नाल कोई नुकसान नहीं होवेगा मुम्किन है कि cotton दे उस पैक दे विच तो हानुय लिख्या मिले कि cotton bugs नू कांदीय नलिकामा दे विच नहीं पाना चाहिदा है पर जोडव सीज दे इस्तेमाल कार देया तासी एयर्वे लेक्स नू कांदे विच तके एलदिन देया एक कांदे उना हिस्सी युई दे विच छоп दे जोकी खुदी सफाई दे विच सम्रत नहीं होंदे एर्वेक्स देनाल कांदे बाहर वाल जहें बैक्तीरिया वी आ सकतेने जो की लाग दी वजा बान सकतेने एर केंडल्स जेडे लोग कांदी मैल तो छुटकारा पाना चांदेने और नादेली एर केंडल वरगा प्रोडक्ट वी बाजार देविच मिल देए इस तकनीक देविच एक लंबी पतली ते जाल दी हुई मौमबती नूँ इक शंकुद आकार वाली चीज देविच रख्या जान दा है शंकुद विच एक पास से छेड हुन दे और इस दी दिशा कांदे अंदर हुन दी है एधावा किता जान्दा है कि इसदे इस्तेमाल देनाल कांधी मैल अते होड अशुद्धियां साफ हो जान दियाने पर रिसर्च तो पता चाल दे कि एर केंडल्स कांधे मैल साफ करन दी विच असरदार नहीं है अते इस देनाल खतरा हो सकता है एर ड्रोपस काफी लोग एरड्रोप्स ता इस्तिमाल कंद साफ करन देली करतेने एरड्रोप्स कांदे मैन नू इन्नी नमी वला कार दिन देने के खुदी बार आ जावे बजार दे विच कई तरह दे एरड्रोप्स मिल देने एज़ेडियां चीज़ा नू मिला के तियार किते जान देने उस दे विच हाइड्रोजन पैरोकसाइट, सोडियम बाइकार्बोनेट या फिर सोडियम क्लोराइड वरगियां चीज़ा हुन दियाने हाला कि एरड्रोप्स असरदार हो सकते ने पर कुछ मामलिया दे विच कुछ चमड़ी ते इस दे इस्तमाल देनाल जलन दी समस्या भी वेखी गई है इस दे बदले जैतून अते बदाम दे तेल दिया बुंदा खोर मेंगे कमर्शिल प्रोडक्स दी तरह ही असरदार मनिया जान दियाने पानी दे नाल सफाई जे कर तुहानू एरवेक्स दी लगातार समस्या रेंदी है ते मुम्किन है कि तुहार्डा डोक्टर तुहानू कांदी पानी देनाल सफाई करन्दा सुझा आदे वे मैडिकल साइस दे विच इस तरीके नू सीरेजिंग वीकेंदेने इस तक्नीक दे विच कांदा मैल साफ करन्दे ले एक सिरंज दे जरिये कांदी नलिकामा दे पानी दे फुहारे पाये जान्देने हाला कि इस तरीके देनाल एरवेक्स साफता हो सकता है पर कुछ मामले दे विच तकलीफ दे साबत हो सकता है एथो ताक कि इस देनाल कांदे परद्यानों वे नुकसान हो सकते है। एरवेक्स तो परिशान मरीजा देले कुछ मेडिकल क्लिनिक्स, माइक्रो सक्षन दा रस्ता भी चुन देने। इस प्रक्रिया दे वीच स्पेशलिस्ट डॉक्टर कांदे अंदर दा हाल वेक्खन देले माइक्रो सकॉप दा इस्तमाल कार देने। अधिक छोटे जे ओजार देनाल उसनु खिच लिया जान्दा है। हाला कि ए तरीका काफी सुरख्यत मन्या जान्दा है।